Hello friends, welcome back to our channel Rajni Bee Fashion. आज की इस वीडियो में Kurti की फुल कटिंग एंड स्टिचिंग सीखेंगे बिल्कुल आसान तरीके से और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको हर एक चीज डिटेल में बताऊंगी। तो ये देखिए, आप देख सकते हो आर्म होल में कितनी फिनिशिंग है। इसी तरीके से आपके भी आर्म होल में फिनिशिंग आएगी, Kurti की एकदम परफेक्ट फिटिंग आएगी। इस वीडियो को फुल वॉच करना। तो चलिए कटिंग करना शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे मेन बात है, जो हम लाइनिंग लेते हैं, पहले लाइनिंग को हम सिंपल पानी में भिगोएंगे कुछ देर और उसे सुखा के आयरन करके उसे रख लेंगे। उसके बाद जो हमारा मेन फैब्रिक होता है Kurti का, बॉटम का, उन दोनों को भी हम पानी में भिगो के रखेंगे। उन्हें भी इस तरीके से ही सुखाने के बाद प्रेस करके रेडी कर लेंगे। और अगर इस तरीके की Kurti आप बना रही हो तो इसमें क्या प्रॉब्लम आती है, एक तो इसकी बाजू में कपड़ा कम है। अधिकतर यही होता है जो सेमी स्टिच इस तरीके के सूट आते हैं उनमें कपड़ा कम होता है। तो इसकी पहले हम स्लीव्स को निकाल लेंगे और दोनों पार्ट को अलग अलग कर लेंगे, बैक एंड फ्रंट को। तो देखिए स्लीव्स को हमने अलग कर लिया है। स्लीव्स में जो कपड़ा है चौड़ाई में तो कम है, लंबाई में ज्यादा है, तो लंबाई में से कपड़ा कट करके स्लीव्स में जॉइंट कर लेंगे साइडों में। अब यहाँ से भी हमने बैक पार्ट को निकाल लिया है। तो मैंने पहले रखा है बैक पार्ट को और उसके बाद लाइनिंग को हमने इस तरीके से रखा है। ये देखिए फोर फोल्ड में लाइनिंग को रख लिया है बीच में। अब इसके ऊपर रखेंगे फ्रंट पार्ट को, बिल्कुल इसी तरीके से रखना। इस तरीके से रखेंगे तो आसानी से कटिंग हो जाएगी। फ्रंट पार्ट की जब आर्मोल की कटिंग करते हैं तो बिल्कुल आसानी से हो जाती है। इसका जो नेक है वो रेडी है सात इंच। अब ऊपर से हम कपड़े को पहले एक सार कर लेंगे। अब यहाँ से हम साढ़े सात इंच पे मार्किंग करेंगे, क्योंकि ये हमारी हैवी साइज की Kurti है। चालीस से जो ऊपर साइज होता है उसके लिए साढ़े सात इंच लेते हैं आर्मोल। बीच में साढ़े चौदह इंच में मार्किंग करेंगे वेस्ट के लिए। हिप साइज आपको जितना रखना है उसकी मार्किंग कर लेंगे। तो मुझे यहाँ पे कम रखना है, साढ़े बीस पे मार्किंग कर ली है। तीनों लाइनों को सीधा कर लिया है। अब हम तीरा लेंगे। तो तीरा सभी साइज में आपको सात इंच लेना है। नीचे से भी सात इंच में मार्किंग करके लाइन को सीधा करेंगे। जो इसका आर्म होल है वो हमने साढ़े सात इंच लिया है, क्योंकि ये थोड़ा हैवी साइज है। अगर आपका चालीस से नीचे साइज है तो उसमें आप सात इंच लेना। जितनी आपकी फिटिंग का साइज है उतना निशान लगा के दो इंच मार्जिन ले लीजिए। सेम ऐसे ही जितना आपका यहाँ पे साइज है उसमें दो इंच मार्जिन बढ़ा के ले लीजिए। और ये मार्जिन हम सिलाई के लिए ले रहे हैं अभी। जो इसमें एक्स्ट्रा हमने मार्जिन लिया है फिटिंग के हिसाब से वो मैं बाद में बता दूंगी कैसे लिया है। तो देखिए हमारा यहाँ से हिप साइज है साढ़े ग्यारह इंच, दो इंच हमने इसमें मार्जिन ले लिया है सिलाई के लिए। तो ये निशान आप सीधा भी लगा सकते हो, बिना सही पट्टी के भी लगा सकते हो इसे। और अगर आप सेफ पट्टी से लगा लेते हो तो इस तरीके से सेफ पट्टी से लगा लीजिए। और जो आगे वाला मार्जिन है उसे हम सिंपल वाली पट्टी से ही लगा लेंगे इस तरह से। अगर हम अपना बैक नेक पाँच से छः इंच या सात इंच तक बनाते हैं तो डेढ़ इंच पे आर्मोल की शेप डालते हैं बैक साइड के लिए। तो यहाँ पे मैं पाँच इंच नेक रखूंगी, डेढ़ इंच पे शेप डाल ली है। आधे इंच तीरा को डाउन देंगे। तो ये देखिए इस तरह से मिला लेंगे।
अब जितना हमारा तीरा बचा है उसका हाफ ले लेंगे बिल्कुल सेंटर, तो साढ़े तीन इंच पे मार्किंग कर लेंगे। अब यहीं से हम जो हमने डेढ़ इंच पे मार्किंग की है उससे मिलाते हुए ले जाएंगे इस तरह से। ये हमारा हो गया बैक आर्मोल। अब यहाँ से डालनी है हल्का सा अंदर लेके, हाफ इंच अंदर लेके फ्रंट आर्मोल की शेप डाल लेंगे। अब नीचे से मार्किंग करेंगे जोली के लिए, तो जितना हमारा हिप साइज है उसे देखेंगे। टोटल हमारा हिप साइज है साढ़े तेरह इंच। यहाँ पे साढ़े तेरह इंच पे मार्किंग कर लेंगे। इसमें दो इंच हमारा फोल्डिंग के लिए भी है, आप चाहो तो फोल्डिंग के लिए अलग से इस तरीके से निशान लगा सकते हो। अब हम Kurti की लंबाई देखेंगे, तो पहले मैंने लाइनिंग के लिए निशान लगा दिया जहां से मुझे लाइनिंग कट करना है, लेकिन मैंने इसकी लंबाई का निशान नहीं लगाया। हाफ इंच ऊपर से मैंने छोड़ दिया है सिलाई के लिए। उसके बाद इंच टेप को रखा है और फिर लंबाई का निशान लगा लेंगे। लंबाई इस Kurti की थोड़ी ज़्यादा है तो मुझे बाद में लेस हटा के फिर ये लगानी होगी ऊपर, तो मैं बाद में लगा दूंगी, आपको दिखा दूंगी। अब हम लाइनिंग को कट कर लेंगे। पहले हमारा बैक पार्ट है जो वो छोटा है तो इसमें भी हमें कपड़ा लगाना पड़ेगा अलग से, तो जो हमारे फ्रंट पार्ट में से कपड़ा निकलेगा उसे हम बैक साइड में अटैच करके बैक साइड को बढ़ा लेंगे। अब ऊपर से कटिंग कर लेंगे, पहले तीरा की कटिंग करेंगे, उसके बाद बैक आर्मोल पे कटिंग कर लेंगे। और जो हमने बीच में लाइनिंग रखा है ना, डबल फोल्ड करके ऊपर नीचे हमने मेन फैब्रिक को रखा है, इससे क्या फायदा होता है, जब हम आर्मोल की कटिंग करते हैं ना फ्रंट साइड की, तो आसानी से कर लेते हैं, अलग अलग पर्दे को हटाना नहीं पड़ता। यहीं से फ्रंट साइड को उठाएंगे और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेंगे। जिस शेप में हमारा फ्रंट नेक है उससे हल्का सा बचाते हुए हम फ्रंट अस्तर में कटिंग कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट नेक कट गया है। अब हम बैक नेक की कटिंग करेंगे, तो बैक नेक मैं इसमें नॉर्मल रखूंगी, उसी के हिसाब से मैंने तीरा आर्मोल लिए हैं। बैक नेक रखा है मैंने पौने पाँच इंच। तो चलिए पहले फ्रंट नेक को बना लेते हैं बिल्कुल इजी तरीके से। इस साइड को हटा के दूसरी वाली साइड को यहाँ पे रखेंगे और यहाँ से एक सिलाई का मार्जिन दबाते हुए सिलाई को लगा लेंगे। और जहाँ पे हमारी पाइपिंग है, बिल्कुल पाइपिंग के किनारे से लेते हुए सिलाई को लगाना है। इसमें स्टोन लगे हुए हैं, तो अगर आपके में भी ऐसे स्टोन वगैरह लगे हुए हैं तो उसे सुई से बचाते हुए तब सिलाई को लगाना है, नहीं तो सुई टूट जाती है फिर। और जो हमारा सेंटर है ना लाइनिंग का और मेन फैब्रिक का, बिल्कुल मिलना चाहिए, नहीं तो आपका फिर लाइनिंग एक साइड से छोटा बड़ा हो सकता है अगर बीच नहीं मिलेगा तो। एक ही सिलाई में हमारा पूरा नेक कंप्लीट हो जाएगा, नहीं इस पर तुरपाई करनी, ना ही ऊपर से कोई सिलाई लगानी, बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा एक सिलाई में ही। तो ये देखिए हमारा फ्रंट नेक कंप्लीट हो गया है बिल्कुल इजी ट्रिक्स के साथ।
अब हम नीचे से झोली को रेडी करेंगे। तो पहले इस लेस को हटा लेंगे क्योंकि हमारी लंबाई थोड़ी ज़्यादा है और जो इसमें से फैब्रिक निकलेगा उसे हम बैक पार्ट में यूज कर लेंगे। हमारे बैक पार्ट की लंबाई कम है। तो ये कपड़ा निकला है फ्रंट साइड में से। अब इसे फिर से ओपन करेंगे और जो हमारी लेस है उसे अटैच कर लेंगे। तो देखिए लेस को हाफ इंच ऊपर रखेंगे और बिल्कुल लेस के किनारे से लेते हुए सिलाई को लगा के इसे अटैच कर लेंगे। फ्रंट साइड हमारी कंप्लीट है। अब फ्रंट वाले अस्तर को लेंगे और उसे भी नीचे से फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए मैंने ये अस्तर ले लिया है फ्रंट साइड के लिए और इसे फोल्ड कर लिया है। अब हम साइड की सिलाई लगाएंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बेशक आपने लाइनिंग को पहले धो लिया है, Kurti को आपने पहले धो लिया है, फिर भी आपको हल्का सा लाइनिंग को इतना सा अलग करके अटैच करना है। ये देख सकते हो बिल्कुल एक सिलाई का मार्जिन जितना मैं अलग करके अटैच कर रही हूँ लाइनिंग को। इससे क्या होगा, अगर आपकी धुलने के बाद थोड़ा भी कपड़ा श्रिंक होगा ना तो उसमें दिक्कत नहीं आएगी, सरवट वगैरह नहीं आएंगी बाद में, बिल्कुल परफेक्ट रहेगा आपका लाइनिंग। तो इसी तरीके से बैक एंड फ्रंट दोनों पार्ट में लाइनिंग को अटैच कर लेना है। अब हमने बैक नेक को रख लिया है, उल्टी साइड से रखा है, यहीं से सीधी सिलाई लगा लेंगे, बिल्कुल इजी तरीके से बना लेंगे, ना ही इसमें कोई पाइपिंग पट्टी कुछ भी नहीं लगाएंगे, सिंपल लाइनिंग के साथ ही अटैच कर लेंगे इसे। और इसमें भी आपको बीच से बीच को मिला के रखना है ताकि हमारी दोनों कपड़े बराबर आए। और फिर छोटे छोटे कट लगा लेने हैं बीच बीच में। अब इसे सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद इसमें एक सिलाई और लगानी है और वो सिलाई हमें इतनी दूरी पे लगानी है जैसे हम पाइपिंग अटैच करते हैं ना, तो वैसा ही लुक आए इसका। हर एक चीज मैं इजी तरीके से और बिल्कुल डिटेल में बताऊंगी इस वीडियो में। हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए, लेकिन वीडियो को आपको फुल वॉच करना है, तभी आपको अच्छे से समझ आएंगी सारी चीजें। अब जो हमारा फ्रंट में से कपड़ा बचा उसे लाइनिंग के ऊपर मैंने उल्टा रख लिया है और इसे सिलाई लगा के अटैच कर लेंगे लाइनिंग के साथ। अब एक्स्ट्रा लाइनिंग को कट कर देंगे और अब इसे ओपन करके रखेंगे और लाइनिंग के ऊपर सिलाई लगानी है। जो हमारा सिलाई का मार्जिन है उसे लाइनिंग की तरफ लेके लाइनिंग पे सिलाई लगा लेनी है और फिर इसे पलट के सीधा कर लेना है। तो देखिए मैंने सीधा कर लिया है पट्टी को। अब इसे बैक साइड के ऊपर रख लिया है और हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद जितना हमारा मार्जिन है उसे ऊपर की साइड लेंगे और फिर एक सिलाई और लगा लेंगे ऊपर से। इसके बाद लाइनिंग को अटैच कर लेंगे साइडों से। अब हम लगाएंगे फिटिंग का निशान। तो मैंने लगाया बीच में सात इंच पे और नीचे साढ़े चौदह इंच पे। हमारी फिटिंग से अलग जितना भी हमारा मार्जिन है हमने दोनों साइडों में निशान लगा लिया है उसका।
यहाँ पे मैं दो इंच लगाती तो बैक में प्लेट डालती, इसमें प्लेट नहीं डालनी तो इसलिए ढाई इंच पे लगा लिया है, नीचे से दो इंच पे लगा लिया है। देखिए जब भी मैं Kurti सिलती हूँ ना उसमें मैं लोअर चेस्ट के लिए कभी भी मार्किंग नहीं करती हूँ, मैं जो अपर चेस्ट होती है ना उसके हिसाब से ही मार्किंग करती हूँ। तो हमारी जो अपर चेस्ट है ना वो है फोर्टी फोर और फोर्टी फोर तो हमारी फिट थी, उसमें एक इंच और हमने प्लस कर लिया था लूजिंग के लिए। अब जितना हमारा यहाँ पे आया था ना वो मैंने मार्किंग ऊपर कर ली, जितना हमारा वेस्ट का साइज था उतनी मार्किंग मैंने वेस्ट की कर ली है। ठीक है, सभी में एक इंच प्लस हम करते हैं, जितना हम बॉडी फिटिंग लेते हैं ना उसमें एक इंच प्लस कर लेते हैं। जितना हमारा हिप साइज आया उसमें भी हमने एक इंच प्लस कर लिया। बॉडी से नाप के अगर आप सीधा ऐसे ही मार्किंग कर लोगे तो आपकी Kurti टाइट हो जाएगी, हर जगह आपको एक इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। तो देखिए यहाँ पे भी हमने एक इंच प्लस कर लिया है। अब मेन चीज क्या आती है, अपर चेस्ट और लोअर चेस्ट। तो उसमें आपको क्या करना, बिल्कुल आसान तरीका है, जितनी आपकी अपर चेस्ट है उसका पहले यहाँ पे निशान लगा लीजिए ऊपर यहाँ पे। अब यहाँ पे हमें आधे इंच बाहर की तरफ एक निशान और लगाना है। अब इन तीनों निशानों को मिलाएंगे, जो हमने बाहर निशान लगाया उसके मिला के, और फिर यहाँ से ढाई तीन इंच से हमने इस तरीके से मिला दिया है। ये देखिए, अब आपको अपनी लोअर चेस्ट को थोड़ा और कम करना है, तो उसके लिए आपको एक प्लेट डालनी होगी फ्रंट आर्मोल में, उससे आपकी लोअर चेस्ट भी कम हो जाएगी और आर्मोल की शेप भी बहुत अच्छी आती है, एकदम अच्छी फिटिंग आएगी। तो देखिए बिल्कुल इस तरीके से आर्मोल का निशान लगा लेंगे जैसे हमने पहले लगाया था, और बिल्कुल सेंटर में आर्मोल का जो सेंटर है ना वहां पे ढाई इंच पे मार्किंग करनी है। ये देखिए ये लाइन जो है हमने ढाई इंच पे ही ली है, ये टक्स हम ढाई इंच पे डालते हैं। और अब एक सिलाई का मार्जिन लेते हुए दो सूत का मार्जिन लेंगे हम दोनों साइडों में, और इस तरीके से प्लेट बना लेंगे। इसी तरीके से दूसरे वाले आर्मोल पे भी बना लेंगे। ये हमें फ्रंट साइड में ही करना है बस। अब बिल्कुल सेंटर में सिलाई लगाएंगे पहले, क्योंकि ये हमारी लाइनिंग वाली Kurti है, दोनों कपड़े अच्छे से अटैच हो जाएंगे, फिर प्लेट डालने में दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे दो सूत का मार्जिन लेते हुए सिलाई को लगाएंगे और लास्ट में सिलाई को बिल्कुल नीचे की साइड उतार लेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए ये हमने प्लेट डाली, इससे हमारे आर्मोल में बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा, एकदम परफेक्ट शेप आएगी आर्मोल की। अब दोनों साइड के शोल्डर को मिला के रखेंगे और हाफ इंच का मार्जिन लेके सिलाई लगा लेंगे। दूसरे वाले को भी रख के लगा लेंगे।
तो अब हम लगाएंगे फिटिंग की सिलाई। तो देखिए जो हमारा अंदर वाला निशान है उसके ऊपर से लेते हुए हमने सिलाई लगाई है। और जो हमें कट लगाते हैं ना Kurti में, इसीलिए लगाते हैं, जब हम सिलाई लगाते हैं फिटिंग की तो दोनों साइड हमारी मिल जाती है इससे। अब एक सिलाई का मार्जिन लेके एक सिलाई और लगा लेंगे। इससे क्या होगा, अगर हमारी Kurti थोड़ी बहुत टाइट हो जाती है बाद में तो यहीं से सिलाई को हटा के लूज कर लेंगे और ऊपर से सिलाई को मिला के रखना है। बस बीच बीच में ही हमें सिलाई रखनी है लगा के। ये देखिए अब हम बाजू की कटिंग करेंगे। तो बाजू भी हमारी कुछ इस तरीके से दी हुई है, इसमें बाजू की चौड़ाई कम और लंबाई ज़्यादा है। तो पहले तो हम इस लेस को हटा लेंगे और जो हमारे लंबाई में से कपड़ा निकलेगा उसे साइडों में अटैच कर लेंगे, क्योंकि इस Kurti में अलग से कहीं कपड़ा बचा ही नहीं है, बिल्कुल फिट था कपड़ा, जितना हमारी फिटिंग थी उसके हिसाब से ही था। तो ये देखिए बाजू मैंने दोनों रख ली है, दोनों में कपड़ा अटैच कर लिया है और इसमें हम लाइनिंग लगाएंगे क्योंकि ये कपड़ा थोड़ा चुभने वाला है। लाइनिंग को भी फोर फोल्ड करके रख लिया है, नीचे से एक सीधी लाइन खींचेंगे। उसके बाद जो हमारी लेस है उसे रखेंगे हाफ इंच ऊपर लाइन से, क्योंकि हाफ इंच हमारा मार्जिन जाएगा। अब इसकी लंबाई ले लेंगे, लंबाई मुझे रखनी है साढ़े सत्रह इंच। हाफ इंच मार्जिन ले लूंगी जो आर्म होल में जाएगा। इस लाइन को मिला लेंगे। अब यहाँ से साढ़े तीन इंच में आर्म होल की शेप डालने के लिए मार्किंग करेंगे, इस लाइन को भी सीधा कर लेंगे। अब जितना भी हमारी बाजू का साइज है, जैसे साढ़े पाँच इंच बाजू का साइज है, इसमें दो इंच हमने और एक्स्ट्रा ले लिया है मार्जिन के लिए और यहाँ से लाइन को मिला लिया। अब ऊपर तो हमारा कपड़ा है ही नहीं ज़्यादा मार्जिन लेने के लिए, तो यहाँ पे हम Kurti के आर्म होल को रख लेंगे और आर्म होल को रखने के बाद जहाँ पे हमारी फिटिंग की सिलाई आ रही है वहाँ पे मार्किंग कर लेंगे। अब इससे थोड़ा आगे हमें निशान लगाना है क्योंकि बाजू में हम थोड़ा सा लूज लेते हैं। अब यहाँ से आर्म होल की शेप को डालेंगे। मार्जिन इसमें हमारा ज़्यादा बचा नहीं है, अगर आपका मार्जिन बचे तो ऊपर से भी दो इंच रखना है आपको। अब जितनी आपकी हाफ बाजू का साइज है वहाँ पे आप हाफ बाजू की फिटिंग का निशान लगा के इस लाइन को मिला लीजिए और फिर ऊपर से यहाँ पे इसे मिला लीजिए। और ये हम फ्रंट आर्म होल की कटिंग के लिए मार्किंग कर रहे हैं। तो चलिए बाजू की कटिंग कर लेते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैंने बताई हैं इस वीडियो में। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहे तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अब हम फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। अब बाजू को ओपन करेंगे मोहरी की साइड से और बीच में हम लेस रख लेंगे। तो देखिए बाजू हमारी सीधी रखी हुई, इसके ऊपर हमने लेस को इस तरीके से रख लिया उल्टा। अब इसके ऊपर लाइनिंग रख लेंगे। तीनों कपड़ों को एक साथ मिला के सिलाई लगानी है। और सिलाई हमारा जो लाइनिंग है ना वो बहुत पतला होता है, तो उसमें से दिख रही है हमारी एम्ब्रॉयडरी, तो उसी के हिसाब से सिलाई लगा लेंगे जहाँ पे हमारी एम्ब्रॉयडरी की लाइन आ रही है।
इस तरीके से फिनिशिंग भी आएगी और बहुत ही इजी तरीके से हमारी बाजू में लाइनिंग अटैच हो जाएगा, ज़्यादा कपड़ा मोटा भी नहीं होगा। तो ये देखिए लाइनिंग अटैच भी हो गया है और हमारी लेस भी अटैच हो गई है। अब एक सिलाई ऊपर से और लगा लेंगे बिल्कुल बाजू के किनारे से लेते हुए। तो बाजू हमारी रेडी है। अब फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे भी हमें एक सिलाई का मार्जिन लेके सिलाई लगानी है, ताकि बाद में अगर हमारी Kurti टाइट होगी तो बाजू भी टाइट होंगी, तो बाजू की सिलाई को भी हटा सकें। तो ये देखिए इतना मार्जिन लेके हमने सिलाई को लगा लिया है और ऊपर से बिल्कुल वहीं पे मिलाना है सिलाई से सिलाई को। अब बाजू को हमने रखा है सीधा और Kurti को रखा उल्टा। जैसे कि हम बंद स्लीव्स अटैच करते हैं वैसे हम स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। अधिकतर Kurti में बंद स्लीव्स ही अटैच करती हैं और वैसे ज़्यादा कंफर्टेबल यही होती हैं। अगर आप पहले स्लीव्स अटैच कर देते हो तो वो उतनी अच्छी से अटैच नहीं हो पाती हैं। और जो हमारी ये टक्स थी ना, इसका जो मार्जिन था उसे हमने नीचे की साइड फोल्ड किया, आपने देखा अभी। और जो हमारा कंधे वाला मार्जिन है इसे हम बैक साइड में लेंगे, ना कि फ्रंट साइड में। और जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक होता है बाजू में तो हमारा इसमें बचा नहीं है, Kurti में बचा है, तो उसे हम फोल्ड करके हल्का सा तब रखेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करके मैंने रख लिया है। सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है, दोनों बाजुओं को कंप्लीट कर लेंगे। अब साइड से चाक फोल्ड करेंगे। तो चाक फोल्ड करने से पहले मैं यहाँ पे एक पट्टी अटैच करूंगी। इससे क्या होगा, हमारी Kurti साइड से फटेगी नहीं, बिल्कुल बहुत अच्छे से लॉक हो जाती है। तो ये देखिए एक पट्टी ली, उसको नाड़े की शेप में सिल लिया है। इसी में से दोनों पट्टी कट कर लेंगे। अब जहाँ पे हमने मार्किंग की है चाक के ऊपर, वहाँ पे इस पट्टी को रखना है बिल्कुल इस तरह से। और इस सिलाई को जहाँ पे हमारी फिटिंग की सिलाई है वहाँ तक लेके आना है। फिर इस तरीके से घुमाना कपड़े को और ऊपर की साइड सिलाई को ले जाना है। अब यहीं से सिलाई को वापस ले जाना है। सेम इसी तरीके से दूसरे वाले कपड़े पे भी पट्टी को अटैच कर लेना है। इससे आपकी कॉटन की Kurti हो या फिर लाइनिंग वाली, सभी में बहुत अच्छी मजबूती मिल जाती है, चाक बिल्कुल भी नहीं फटते हैं। अधिकतर क्या होता है, कुर्तियों की चाक बहुत जल्दी फट जाती है, तो इसे लगाइए और ऊपर से इसके ऊपर आई लॉक भी बना लीजिए, तो आपकी Kurti बिल्कुल सेफ हो जाएगी। अब जो बिगनर्स हैं उन्हें प्रॉब्लम आती है साइड से साइड स्लाइड को फोल्ड करने में, तो उसके लिए आप इस तरीके से मार्किंग लगा सकते हो चारों साइडों पे। अगर ज़्यादा ही प्रॉब्लम आती है तो मार्किंग से क्या होगा, आप जहाँ पे हमारी मार्किंग है वहीं पे फोल्ड करते जाएंगे, बिल्कुल आसानी से साइड चाक फोल्ड हो जाएगा। और नहीं तो मैंने एक बहुत ही इजी वीडियो और बनाई थी, शॉर्ट में मैंने वो वीडियो डाली हुई है साइड चाक फोल्ड करने की, आप उसे भी देख सकते हो मेरे चैनल पे।
अब यहीं से सिलाई को इस तरीके से मोड़ लेना है और बैक साइड के पार्ट को भी रेडी कर लेंगे। तो देखिए बैक साइड में हमें क्या करना है, मतलब दोनों साइड में सेम ही करना है। पहले हमें नीचे तक कपड़े को फोल्ड कर लेना है एक बार में, फिर सिलाई लगानी है। ये नहीं करना आपको थोड़ा सा फोल्ड किया सिलाई लगाई, पहले पूरे कपड़े को नीचे तक फोल्ड करके फिर सिलाई को एक साथ लगाना है। अब इस पर तुरपाई कर लेंगे। तुरपाई करके फिर जो हमने सिलाई लगाई है उसे हटा देंगे। तुरपाई करते टाइम आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी आप धागा खींचो ना तो इसको दो तीन बार इस तरीके से नेल्स से प्रेस कर देना है ताकि बीच में कपड़ा इकट्ठा ना रह जाए कहीं या धागा इकट्ठा ना रह जाए। अब बनाएंगे इसमें आई लॉक। आई लॉक बनाने के लिए हमने फोर फोल्ड में धागे को ले लिया है और यहाँ पे दो बार इस तरीके से धागे को निकाल लेना है, बिल्कुल एक ही होल में से निकालना है और फिर तीसरी बार निकाल के इस तरीके से लेते हुए आई लॉक को बना लेना है। जहाँ तक हमारा आई लॉक है वहाँ तक बिल्कुल टाइट सा लेके इस तरीके से करना है और जिस होल में से हमने धागा निकाला हुआ उसी में से सुई को नीचे की साइड ले जाना है। तो देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारा आई लॉक भी बन गया है। अब आपका साइड चाक और भी ज़्यादा मजबूत हो गया। पहले तो आपने पट्टी लगा ली, ऊपर से आई लॉक बना लिया है। फुल Kurti रेडी हो गई है और इसका जो फाइनल लुक था फिटिंग का वो मैंने आपको शुरू में ही दिखा दिया है। Thanks for watching, bye bye friends.